Hello everyone, my name is Naman Goyal and today we are going to learn chapter 9 of class 10th, some application of trigonometry, right? देखो लास्ट लेक्चर में हमने Introduction टू ट्रिग्नोमेट्री ख़त्म किया था, राइट। आज हम उसका एप्लीकेशन देखेंगे कि अपन ट्रिग्नोमेट्री का यूज़ कहाँ कहाँ करते हैं जनरली, ठीक है। तो देखो <clears throat> जैसे मान लो <clears throat> ये एक रोड है, ठीक है। आप यहाँ पे एक ऑब्जेक्ट पड़ा हुआ है, एक पत्थर पड़ा हुआ है या फिर कोई ऑब्जेक्ट पड़ा हुआ है, ये एक बिल्डिंग है, ठीक है, इस पे आप खड़े हो, राइट। आप इसको देख रहे हो वो ऑब्जेक्ट को, ठीक है। आपको ये एंगल पता है और ये हाइट पता है, आपको ये हाइट पता है और आपको ये एंगल पता है। एक इंस्ट्रूमेंट आता है, उससे अपन ये एंगल निकाल सकते हैं, राइट। उस इंस्ट्रूमेंट को अपन बना भी सकते हैं, ठीक है। तो अगर ये आप एंगल निकाल सकते हो, ठीक है, by using instruments you can find out this angle, right. अब आपको करना क्या है ना, ट्रिग्नोमेट्री का हेल्प करके आप क्या कर सकते हो, ये हाइट आपको पता है h मान लेते हैं, ये एंगल आपको थीटा पता है, तो आप इस ऑब्जेक्ट की बेस ऑफ this tower से डिस्टेंस निकाल सकते हो। क्या बोला मैंने, इस ऑब्जेक्ट की इस टावर से आप डिस्टेंस निकाल सकते हो, ठीक है। तो ये है हमारे पास एप्लीकेशन ऑफ ट्रिग्नोमेट्री। हम ट्रिग्नोमेट्री का यूज करके ये चीज अपन सॉल्व कर सकते हैं, राइट, ठीक है क्या। अच्छा, और अगर मान लो आप नीचे से ऊपर देख रहे हो तो भी आप निकाल सकते हो। जैसे मान लो ये सिचुएशन हो गया कि यहाँ पे आप खड़े हो, यहाँ से आप किसी ऑब्जेक्ट को देख रहे हो, यहाँ पे कोई चिड़िया है, है ना, एंगल आपको पता है, ठीक है, ये डिस्टेंस आपको पता है, तो कि आप ये हाइट भी निकाल सकते हैं ना, कितनी ऊपर वो चिड़िया उड़ रही है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं जो अपन इस चैप्टर में पढ़ेंगे, ठीक है। तो बेसिकली देखो यहाँ पे दो चीज़ें होती है हमारे पास, एक होता है एंगल ऑफ एलिवेशन और एक होता है एंगल ऑफ डिप्रेशन, ठीक है। दो चीज़ें हैं बस, यहाँ पे बहुत सिंपल चैप्टर है, बहुत ही छोटा चैप्टर है, ठीक है। एक होता है एंगल ऑफ एलिवेशन और एक होता है एंगल ऑफ डिप्रेशन। अच्छा, एंगल ऑफ एलिवेशन का मतलब क्या होता है, किसी भी चीज़ को अगर आप ऊपर की तरफ देख रहे हो, ऊपर अगर मैं यहाँ खड़ा हूँ, ठीक है, सामने अगर मैं कोई चीज़ मेरे से ऊपर है तो उस ऊपर करने के लिए अपने सिर को ऊपर करना पड़ेगा, राइट। तो ये मैंने क्या किया, अपने सिर को एलिवेट किया ना, एंगल ऑफ एलिवेशन बना, ठीक है। अगर मैं यहाँ देख रहा हूँ और मैं कोई भी ऑब्जेक्ट है वो नीचे है तो मैं इसे देखूंगा, मतलब मैंने क्या किया, कुछ एंगल से अपने सिर को नीचे किया, तो ये जो एंगल है ये क्या हो जाएगा, एंगल ऑफ डिप्रेशन, ठीक है क्या, ठीक है। तो बेसिकली देखो हमें इस चैप्टर में हमारे पास दो ही चीजें हैं जिसके अंतर्गत अपन बात करेंगे, एक है एंगल ऑफ एलिवेशन और एक है एंगल ऑफ डिप्रेशन, ठीक है। ये सारी प्रॉब्लम्स रियल लाइफ प्रॉब्लम्स होती हैं, ठीक है। आप इसका जो इंस्ट्रूमेंट है उसको आप बना सकते हैं और उससे आप ऐसे एंगल को फाइंड आउट कर सकते हैं। जैसे मान लो आप यहाँ पे खड़े हो, सामने कोई पेड़ है, ठीक है, पेड़ से आप 20 मीटर की दूरी पे खड़े हो। अब आप उस पेड़ से यहाँ से लेके ये एंगल निकाल लो आप बस, तो आप पेड़ की हाइट निकाल सकते हो, है ना। तो ये सारी चीज़ें हैं ट्रिग्नोमेट्री की जो अपन डेली लाइफ में यूज़ करते हैं। किसी बिल्डिंग का हाइट निकालना है कि वो बिल्डिंग कितनी ऊंची है, किसी पेड़ का हाइट निकालना है, राइट। कोई ऑब्जेक्ट है, कोई प्लेन है, वो हवा में उड़ रहा है, तो हमें ये निकालना है कि कितना ऊपर वो उड़ रहा है, ठीक है। तो ये सारी प्रॉब्लम्स जो है वो अपन वहां से सॉल्व कर सकते हैं ना, बिल्कुल कर सकते हैं, राइट। तो यस, इस चैप्टर में बहुत छोटा चैप्टर है, ठीक है। जो अपन ने ट्रिग्नोमेट्री पढ़ा था उसी को अपन यहाँ पे कंटिन्यू करेंगे। बस आपको इतना ध्यान रखना है कि अगर किसी भी ट्रायंगल में आपको परपेंडिकुलर पता है और बेस निकालना है तो टेन के रास्ते से निकालेंगे, क्योंकि टेन एक ऐसा ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो है जिसमें परपेंडिकुलर और बेस कनेक्टेड होते हैं। हाइपोटेनियस पता है, बेस निकालना है, तो हाइपोटेनियस और बेस जो है वो किस में कनेक्टेड होते हैं, कॉस में, तो अपन कॉस का यूज करेंगे। अगर परपेंडिकुलर पता है और हाइपोटेनियस पता है तो वो दोनों किस में कनेक्टेड होते हैं, परपेंडिकुलर और हाइपोटेनियस साइन में। तो ये चीजें हमें पता होनी चाहिए और इन्हीं चीजों का अपन यूज करके नेक्स्ट आने वाले लेक्चर में अपन क्वेश्चन कर रहे होंगे, राइट। नेक्स्ट लेक्चर में मैं आपको ये भी बताऊंगा कि what is angle of elevation क्या होता है, लाइन ऑफ साइट क्या होता है, सारी चीजें अपन नेक्स्ट लेक्चर में पढ़ रहे होंगे, राइट। तो यस, आज के लिए इतना ही काफी है। प्रॉपर चैप्टर अपन नेक्स्ट लेक्चर में खत्म करेंगे और कोशिश यही करेंगे कि अपन ये चैप्टर नेक्स्ट लेक्चर में ही खत्म हो जाए, क्योंकि ये बहुत छोटा सा चैप्टर है, ठीक है। तो यस, जब तक के लिए पढ़ते रहें, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you so much, bye.